स्वागत है आप सभी का अपने चैनल t10 स्टडी पर। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे प्रकाश के परावर्तन के पार्ट टू के बारे में। इससे पहले मैंने एक पार्ट बना रखा है जिसमें मैंने प्रकाश के परावर्तन, लाइट, प्रकाश के परावर्तन के नियम, पारदर्शी, पारभासी या अपारदर्शी या बिंब या फिर किरण पुंज, इन सभी चीज़ों के बारे में बता रखा है। ठीक है, तो आप उसे देख सकते हैं। देखिए, अभी लॉकडाउन का सिचुएशन बना हुआ है तो सारे इंस्टीट्यूशन से स्कूल्स सारे बंद हो चुके हैं। तो हो सकता है कि दसवीं के जितने भी स्टूडेंट्स होंगे उनका study अभी रुका हुआ होगा। ठीक है, तो उसी के लिए स्पेशली मैंने इस चैनल पर वीडियो बनाना स्टार्ट किया है। ठीक है, तो जितने भी आपके रिलेटिव होंगे उनके पास इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि वो अपना पढ़ाई कंटिन्यू रख पाएँ। ठीक है, तो इस चैनल पर मैं science से रिलेटेड टोटल टॉपिक अपलोड करता रहूँगा। ठीक है, तो आज हम लोग बात करेंगे किसी भी वस्तु का प्रतिबिंब कैसे बनता है। ठीक है, जब हम आईने के पास जाते हैं तो उसमें हमारा एक फिगर नज़र आता है, हमारा एक पिक नज़र आता है, तो वो क्यों बनता है, कैसे बनता है, ठीक है, उसी के बारे में बात करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले हम बात कर लेंगे प्रतिबिंब है क्या। ठीक है, प्रतिबिंब क्या है, तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि किसी बिंदु स्रोत से आने वाली प्रकाश की किरणें दर्पण से परावर्तन के बाद जिस बिंदु पर मिलती है या जिस बिंदु से आती हुई प्रतीत होती है उसे उस बिंदु स्रोत का क्या कहा जाता है, प्रतिबिंब कहा जाता है। तो देखिए, थोड़ा सा हो सकता है कि अभी समझ में नहीं आ रहा होगा, लेकिन चलिए हम लोग देखते हैं आगे। देखिए, ये है एक समतल दर्पण। ठीक है, देखिए अगर दर्पण की बात करें तो दर्पण जो समतल है ये आपका एक Plane mirror है। अब मान लीजिए कि यहाँ पर एक लाइट सोर्स है, ठीक है, यहाँ से लाइट आई और रिफ्लेक्ट होकर के चली गई। ठीक है, तो और एक लाइट ऐसे आई और फिर से अपने पथ को रिट्रेस कर लिया। तो देखिए, पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि किसी भी वस्तु का अगर इमेज बनाना हो तो कम से कम कितने किरणों की ज़रूरत पड़ती है, दो किरणों की ज़रूरत पड़ती है। जैसा आपको याद होगा, फिर से देखिएगा, मैंने बताया था कि मान लीजिए कि यहाँ पर कोई लाइट सोर्स है, ठीक है, और यहाँ पर कोई वस्तु है जिसको हमें देखना है, और यहाँ पर हम हैं, हमारा आँख मान लीजिए, ठीक है। अब यहाँ से अगर लाइट डायरेक्ट हमारी आँखों तक आती है तो हम उस वस्तु को नहीं देख पाएंगे। ठीक है, तो देखने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो देखने के लिए यहाँ से लाइट का इस ऑब्जेक्ट पर आना ज़रूरी है और यहाँ से इसका ऐसे आना ज़रूरी है। ठीक है, लेकिन एक ही लाइट की किरण आई तो क्या हम देख पाएंगे, क्या नहीं देख पाएंगे। यहाँ से एक और लाइट का आना ज़रूरी है, ठीक है, तभी हम इस पॉइंट को देख पाएंगे, ठीक है। तो ये कम से कम कितने लाइट की ज़रूरत पड़ती है? दो, ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो जाए इसके बीच में, लेकिन किसी भी वस्तु का प्रतिबिंब बनाने के लिए कम से कम दो लाइट की ज़रूरत पड़ती है, सॉरी दो लाइट रेज की ज़रूरत पड़ती है। जैसे इसमें देखिए, एक लाइट रेज कुछ इस तरीके से आया है और एक लाइट रेज कुछ इस तरीके से आया है, तो ये जैसा आया वैसा एंगल बनाते हुए रिफ्लेक्ट हो गया। लेकिन ये देखिए, ये लंबवत आया है तो लंबवत रिफ्लेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखिए, ये ऊपर की ओर चला जाएगा और ये इधर की ओर चला जाएगा, तो इसका कहीं पर कटान बिंदु होगा क्या? कहीं पर मिलेगा? नहीं मिलेगा। तो इसको हम क्या करेंगे, काल्पनिक रूप से पीछे की ओर करके क्या करते हैं, मिलाते हैं। तो कुछ यहाँ पर मिला, कहाँ मिला? यहाँ पर। तो ये जो प्रत-, ये जो जहाँ पर मिला, तो यहीं पर इस वस्तु का प्रतिबिंब बनेगा। जैसे आप कभी आईना के सामने खड़े होते होइएगा, तो मान लीजिए कि ये आईना है, ठीक है, और यहाँ पर अगर आप खड़े होते होइएगा तो आपका प्रतिबिंब आईना के पीछे यहाँ पर बनता होगा, ठीक है, और काल्पनिक रूप से बनता होगा। इसका, इसका, इससे कोई वास्तविकता कह लें या जो होता है वो नहीं होगा, ये क्या होगा, सिर्फ एक इमेज होगा, ठीक है। तो होता क्या है जनरली कि जब भी प्रकाश की किरण, ठीक है, किसी भी दर्पण पर पड़ती है तो परावर्तन के बाद वास्तव में जिस बिंदु पर मिलती है या जिस बिंदु से आती हुई प्रतीत होती है उसी बिंदु को हम क्या बोलते हैं, उस बिंदु स्रोत का प्रतिबिंब कहते हैं। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने बताया कि मिलती है, लेकिन यहाँ पर तो काल्पनिक रूप से मिल रही है, तो वास्तव में कैसे मिलेगी? तो देखिए, वास्तव में मिलाने के लिए अगर हम बात करें तो देखिए, एक दर्पण लेते हैं इस टाइप का, जिसको हम बोलते हैं उत्तल दर्पण, ठीक है। अब मान लीजिए कि यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट खड़ा है, यहाँ पर ये कोई ऑब्जेक्ट खड़ा है, यहाँ से एक लाइट रेज ऐसे आएगी और दर्पण से परावर्तन के बाद ऐसे गुजरेगी, ठीक है, कहाँ से, फोकस से, ठीक है। हम लोग आगे बात करेंगे, किरण आरेख जब पढ़ेंगे तो बताएंगे कि प्रधान अक्ष के समानांतर जाने वाली किरण कहाँ से गुजरती है, प्रधान अक्ष क्या होती है, सारा चीज़ हम लोग डिस्कस करेंगे। और एक किरण वक्रता केंद्र से आएगी, तो देखिए यहाँ पर वास्तव में मिला, तो इसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, तो यहाँ पर ऐसे बनेगा, ठीक है, लेकिन उल्टा। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग परिभाषा की बात कर लेते हैं। प्रतिबिंब क्या है? किसी बिंदु स्रोत से आने वाली प्रकाश की किरण दर्पण से परावर्तन के बाद जिस बिंदु पर मिलती है या जिस बिंदु से आती हुई प्रतीत होती है उस बिंदु स्रोत, उस, उस बिंदु को क्या बोलते हैं, बिंदु स्रोत का प्रतिबिंब कहते हैं। अब प्रतिबिंब कितने प्रकार के होते हैं, ये बात सामने आई। तो देखिए, एक मैंने बताया था वास्तव में अगर के मिलती है और एक क्या होता है, आती हुई प्रतीत होती है, यानी कि आता हुआ प्रतीत होना और वास्तव में मिलना, ये दो तरह के सिचुएशन उत्पन्न हो रहे हैं। इसका मतलब है कि प्रतिबिंब भी कितने प्रकार के होंगे? दो प्रकार के। प्रतिबिंब दो प्रकार के, एक कौन? वास्तविक प्रतिबिंब और एक काल्पनिक प्रतिबिंब। तो देखिए, वास्तविक में मिलता है तब वास्तविक प्रतिबिंब, ठीक है, और आता हुआ प्रतीत होता है तो हम कल्पना करके मिला रहे थे ना, जैसा कि समतल दर्पण में मैंने बताया था, पीछे की ओर खींचा उसके बाद उसका प्रतिबिंब बनाया, ठीक है। तो चलिए अब हम परिभाषा की बात कर लेते हैं, ठीक है। वास्तविक प्रतिबिंब किसे कहेंगे? तो किसी बिंदु स्रोत से आती प्रकाश की किरणें दर्पण से परावर्तन के बाद जिस बिंदु पर वास्तव में मिलती है उसे क्या कहेंगे? उस बिंदु स्रोत का वास्तविक प्रतिबिंब कहेंगे, ठीक है। काल्पनिक प्रतिबिंब किसे कहेंगे? तो वही चीज़ है, किसी बिंदु स्रोत से आती प्रकाश की किरणें दर्पण से परावर्तन के बाद जिस बिंदु से आती हुई प्रतीत होगी उसे हम क्या कहेंगे? काल्पनिक प्रतिबिंब कहेंगे, जैसा कि समतल दर्पण में बन रहा था। चलिए आगे हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। कुछ पॉइंट्स हैं जो कि एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है, पूछे जाते हैं। क्या है? वास्तविक प्रतिबिंब वस्तुओं की अपेक्षा हमेशा उल्टा बनता है। जैसा कि मैंने अभी बताया था ना, दर्पण का, अवतल दर्पण का पिक बना के बताया था कि जो वास्तविक रूप से कट रहा था तो प्रधान अक्ष के नीचे बन रहा था, यानी कि उल्टा बन रहा था, ठीक है। याद रहेगा, वास्तविक प्रतिबिंब जो होता है हमेशा कैसा बनता है? उल्टा बनता है और इसे पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है। जैसे कि आप लोग हॉल में मूवी देखते होइएगा तो उसमें क्या बनता है? रियल इमेज बनता है उसका, जिसको हम लोग क्या कर सकते हैं? पर्दे पर प्राप्त कर सकते हैं। और काल्पनिक प्रतिबिंब क्या होता है? वस्तु की अपेक्षा हमेशा सीधा बनता है, ठीक है, और इसे हम पर्दे पर प्राप्त नहीं कर सकते हैं, ठीक है। मैंने ये चीज़ बता ही दिया आप लोगों को कि समतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब कैसे बनता है, ठीक है। अगले वीडियो में हम लोग बात कर लेंगे समतल दर्पण से बनने वाले प्रतिबिंब के क्या कैरेक्टर होते हैं।